नमस्कार विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर ऋषिकेश मिश्रा, सह आचार्य शिक्षा विभाग, जयपुर नेशनल यूनिवर्सिटी जयपुर, आप, आप सभी विद्यार्थियों का NIOS के इस स्टूडियो में स्वागत करता हूं। 509 सामाजिक विज्ञान के चर्चा के क्रम में आज हम Ucch Prathmik star par Samajik Vigyan में Aanklan Sanketak पर चर्चा करेंगे। पहला सवाल यह है कि भाई संकेतक क्या है, क्योंकि बिना इसके समझे हम ये समझ नहीं पाएंगे कि सामाजिक विज्ञान विषय में इसका क्या महत्व है। विशेषतः संकेतक हमें ये बताते हैं कि विद्यार्थी ने अभी तक कितना ज्ञान व कौशल अर्जित किया है। साथ ही संकेतक हमें ये भी बताते हैं कि विद्यार्थियों की प्रगति की दिशा क्या है। ये ज़रूरी है क्योंकि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के अंदर हम जानते हैं कि पहले उद्देश्यों का निर्धारण होता है, उसके बाद शिक्षण अधिगम प्रक्रिया चलती है, उसके बाद अधिगम संसाधनों का प्रयोग किया जाता है और उसके बाद हम विद्यार्थी के अनुभव, उसकी प्रगति का आकलन करते हैं और उस आकलन के आधार पर हम विद्यार्थी का मूल्यांकन करते हैं। तो आकलन के लिए आवश्यक है कि हमें संकेतों के विषय में मालूम होना चाहिए। तो यानी कि संकेतक हमें ये बता देते हैं कि जो विद्यार्थी है उसका कितना ज्ञान और कितना कौशल उसने एक समय अवधि में प्राप्त कर लिया है। दूसरी चीज़ ये है जो बड़ी महत्वपूर्ण है कि आखिर इन संकेतों का महत्व क्या है। संकेतक जो विद्यार्थी की सीखने की दक्षताएं होती हैं उसका आकलन करने की एक रूपरेखा प्रदान करती है। संकेतक अभिभावकों, बच्चों और दूसरों के लिए भी बच्चों की प्रगति को आसान तरीके से समझने के लिए संदर्भ बिंदु की तरह कार्य करती है। और तीसरा, सीखने सिखाने की प्रक्रिया में सीखने की निरंतरता को ध्यान में रखते हुए बच्चों के सीखने के बेहतर समझ और उसे केंद्र में रखने के लिए संकेतक अत्यंत महत्वपूर्ण है। यानी इन तीन चीज़ों से ये बात समझ आ रही है कि जो संकेतक है वो उसके माध्यम से हम विद्यार्थियों की दक्षताओं का मापन कर सकते हैं कि विद्यार्थियों में कौन-कौन सी दक्षताएं जो हैं वो आ चुकी हैं और कौन-कौन सी दक्षताएं हैं जो अभी हमें विद्यार्थियों के अंदर विकसित करना है। किसी भी विद्यार्थी विशेष की प्रगति को जानने के लिए, चाहे किसी को भी जानना हो, चाहे वो अभिभावक हो, चाहे वो शिक्षक हो, चाहे वो उसके समूह के अन्य विद्यार्थी हो, अगर वो किसी भी विद्यार्थी विशेष की प्रगति को जानना चाहता है तो संकेतक उसके लिए एक महत्वपूर्ण उपकरण है जिसके द्वारा वो विद्यार्थी की प्रगति को आसानी से समझ सकता है। और जो शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया है उसमें भी विद्यार्थी की बेहतर समझ के लिए कि उसे क्या प्राप्त करना है और उसने अभी तक क्या प्राप्त नहीं किया है, उसमें भी संकेतक अति महत्वपूर्ण होते हैं। अब सवाल यह है कि आखिर संकेतक का निर्माण क्यों और कैसे करना चाहिए? क्या संकेतक का निर्माण बड़ा ही सरल है, कोई भी इसे कर सकता है, या इसको करने के लिए शिक्षक में या किसी भी व्यक्ति विशेष के अंदर कुछ विशेष दक्षता होनी चाहिए? देखिए, जब भी हम संकेतक विकसित करते हैं तो हमें ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि हम किस विशेष स्तर, आयु, कक्षा के विद्यार्थियों की प्रगति देखना चाहते हैं, क्योंकि हर एक विद्यार्थी जो है वो एक दूसरे से अलग है और हर एक विद्यार्थी के अंदर व्यक्तिगत विभिन्नता है और जो हमारा कक्षा कक्ष वातावरण है वो भी बहुसांस्कृतिक है। तो एक ही संकेतक के द्वारा आप सभी विद्यार्थियों की प्रगति को जांच ले, ये सही नहीं है। इसलिए आवश्यक है कि हम ये जरूर देख लें कि हम किस विशेष स्तर, आयु वर्ग और कक्षा के विद्यार्थियों की प्रगति को जांचने के लिए, उसको समझने के लिए संकेतों का निर्माण कर रहे हैं। दूसरी चीज़ ये है कि जो संकेतक हैं वो पाठ्यक्रमिक लक्ष्यों पर आधारित हैं तथा एक दूसरे से पूर्णतः पृथक रूप से पहचाने जाने चाहिए, क्योंकि ये संकेतक कई बार एक कक्षा से लेकर अन्य कक्षाओं तक फैले होते हैं। दूसरी चीज़ ये है जो इसमें कहना चाह रहे हैं कि जो हमारे संकेतक होते हैं वो हमारे जो पाठ्यक्रम होते हैं उनके जो उनके द्वारा जो लक्ष्य निर्धारित होते हैं उन पर ही बने होते हैं। मान लीजिए कि हमारा सामाजिक विज्ञान जो विषय है और उसका हमारा लक्ष्य है कि हम विद्यार्थियों के अंदर लोकतांत्रिक भावना जागृत कर सकते हैं या करना चाहिए या इसके द्वारा किया जाएगा, तो हमारे संकेतक भी ऐसे होने चाहिए जिसके द्वारा बालक में, विद्यार्थी में इन संकेतों को प्राप्त किया जा सके। और जो ये संकेतक होते हैं, ये क्योंकि हर कक्षा के अंदर इसका स्वरूप जो है वो अलग होता है, इसकी जो योग्यता होती है वो अलग होती है, इसलिए जब भी हम संकेतों का प्रयोग करें, उनका निर्माण करें, तो इस चीज़ की क्लैरिटी होनी चाहिए कि ये संकेतक इस योग्यता को जांचने के लिए बनाया गया है। क्योंकि अगर हम एक ही संकेतक को हर जगह लागू कर देंगे तो हमें वह प्रगति बच्चे की प्राप्त नहीं हो पाएगी जो हम वास्तविक रूप से जानना चाहते हैं। तीसरी चीज़ ये है कि जो संकेतक है उसका क्षेत्र केवल पाठ्य पुस्तकों या पाठ्यक्रम पर केंद्रित नहीं होना चाहिए, वरन ये पाठ्यचर्या के विशेष उद्देश्यों के अनुरूप होना चाहिए। बड़ा ही सरल है इसको समझने में कि अगर हम ये सोचें कि भाई जो हमारा संकेतक है वो सिर्फ सामाजिक विज्ञान विषय पर ही आधारित होगा, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि सामाजिक विज्ञान विषय किसी पाठ्यचर्या का एक भाग है और हमारा प्रमुख लक्ष्य जो है वो है विद्यार्थी का सर्वांगीण विकास। और अगर सर्वांगीण विकास करना है तो बालक के विभिन्न पहलुओं पर ध्यान रखना पड़ेगा, केंद्रित करना पड़ेगा और इसी के आधार पर हमें संकेतों का निर्माण करना पड़ेगा। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि जब हम संकेतों का निर्माण करें तो वो केवल पाठ्य पुस्तक तक ही सीमित ना हो। संकेतों से ये भी पता चलता है कि अधिगम कार्य के संदर्भ में विद्यार्थी कैसे प्रगति कर रहे हैं। जैसे कि मान लीजिए हमें ये मान, ये मालूम करना है कि एक विद्यार्थी ए जो है वो सामाजिक विज्ञान में कैसा, कैसी प्रगति उसकी है, कैसा ज्ञान वो प्राप्त कर रहा है, किन-किन कौशलों का उसमें विकास हो गया है, क्या सामाजिक विज्ञान की जो आधारभूत कौशलें हैं उसका विकास उस विद्यार्थी में हुआ है कि नहीं हुआ है। इन सभी को जांचने के लिए, समझने के लिए, विद्यार्थी को, विद्यार्थियों की इस संदर्भ में प्रगति समझने के लिए हमें संकेतों का निर्माण करना चाहिए। और अगर हम उपयुक्त संकेतक का निर्माण करेंगे तो हमें विद्यार्थी की वास्तविक प्रगति मालूम चल जाएगी। तीस जो अंतिम इसका वो बिंदु है वो है संकेतों के निर्माण करते समय विद्यार्थियों के अनुभवों, प्रश्नों एवं अभिव्यक्तियों, विचारों और संवादों का ध्यान रखना चाहिए। क्योंकि जब हम संकेतों का निर्माण कर रहे हैं तो हमें ये बात समझनी होगी कि ये संकेतक किसके लिए है।
किसके द्वारा हम किसका आंकलन करेंगे? तो ये ज़रूरी है कि जब भी हम संकेतों का निर्माण करें, उनका विकास करें, तो उससे पहले हम विद्यार्थियों के पूर्ण अनुभवों, विद्यार्थियों के विभिन्न अधिगम क्रियाओं से संबंधित प्रश्नों को, उनकी विचारों को, उनके उस विषय संदर्भित अभिव्यक्तियों को, उनके संवादों को जरूर ध्यान में रखना चाहिए। क्योंकि हो सकता है कि कभी-कभी कुछ ऐसे पक्ष होते हैं जिन पर विशेषतः शिक्षक ध्यान नहीं दे पाता है, लेकिन वो पक्ष भी उतने ही महत्वपूर्ण होते हैं। तो यदि हम विद्यार्थियों के अनुभवों, प्रश्नों, अभिव्यक्तियों, विचारों और संवादों पर संवादों पर ध्यान देंगे, उसका अध्ययन करेंगे, तो हम एक ऐसे संकेतों का निर्माण कर सकेंगे जो विद्यार्थियों की वास्तविक प्रगति को परिलक्षित करता हो। ये बात बड़ा महत्वपूर्ण है कि एक बार हमने संकेतों का निर्माण कर दिया, लेकिन एक शिक्षक होने के नाते कक्षागत वातावरण में हम कैसे इस संकेतों का प्रयोग करेंगे। शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में संकेतक एक महत्वपूर्ण कड़ी है। संकेतक संकेतक वही आधार है जिसके माध्यम से विद्यार्थियों से संबंधित क्षेत्र में दक्षता का सुव्यवस्थित विकास किया जाता है। यानी कि संकेतक हमें वो आधार प्रस्तुत कराते हैं, वो आधार मुहैया कराते हैं जिसके द्वारा हम विद्यार्थी का सुव्यवस्थित विकास करते हैं। कक्षा कक्ष में शिक्षण प्रक्रिया के दौरान संकेतकों को बच्चों के लिए सुगम व सहज बनाने के लिए उपयुक्त सहायक सामग्री का प्रयोग करना चाहिए। जब हम कक्षागत वातावरण में किसी भी पाठ्यक्रम को अग्रसित कर रहे हैं तो ज़रूरी है कि हम ऐसे सहायक सामग्रियों का प्रयोग करें जिसके द्वारा विद्यार्थी उस विषय वस्तु को आसानी से समझ सके। अगर वो विषय वस्तु को आसानी से समझ नहीं पाएगा तो हमारे द्वारा बनाए गए संकेतक उसकी योग्यताओं को माप नहीं सकेंगे। तो इसलिए ज़रूरी है कि हम उपयुक्त सहायक सामग्री का प्रयोग करें और जो हमारे संकेतक हैं वो भी विद्यार्थियों के लिए बिल्कुल सुगम हो और सहज हो, जिसमें कि विद्यार्थी अपनी भागीदारी दिखा सके।
शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया के दौरान संकेतक से संबंधित उन सभी विधियों, प्रयोगों, गतिविधियों आदि का प्रयोग किया जाना चाहिए जिनमें संकेतक की उद्देश्य की पूर्ति हो रही हो। यानी जब हम किसी भी विषय वस्तु या किसी भी पाठ्यक्रम की प्राप्ति के लिए संकेतों का निर्माण करते हैं तो ज़रूरी है कि किन माध्यमों के द्वारा हमें वो संकेतक प्राप्त होंगे, वो चीज़ उस शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का भाग होना चाहिए। चाहे वो कोई भी विधि हो, कोई भी प्रयोग हो, कोई भी गतिविधियां हो, कोई भी क्रियाकलाप हो, वो सभी चीज़ें इस शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में होनी चाहिए, तभी हम संकेतक के उद्देश्य की प्राप्ति कर पाएंगे। संकेतक के कक्षा कक्ष में प्रयोग का आशय है कि विद्यार्थियों विद्यार्थियों में अधिगम हो रहा है या नहीं हो रहा है। ऐसी स्थिति में यह आवश्यक है कि शिक्षण प्रक्रिया इतनी रोचक, सुगम व सहज हो कि शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया पर विद्यार्थियों की समझ पूर्ण रूप से बन सके। यानी कि जब हम कक्षा कक्ष के संदर्भ में संकेतों का प्रयोग कर रहे हैं तो ये बहुत आवश्यक है कि जो हमारी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया है वो इतनी रोचक होनी चाहिए, इतनी सुगम होनी चाहिए, इतनी सहज होनी चाहिए जिसके अंदर बालक जो है, जो विद्यार्थी है, वो उस प्रक्रिया में शामिल हो सके और उस प्रक्रिया को वो ठीक से समझ सके। जब तक वो प्रक्रिया को समझ नहीं सकेगा तब तक वो उस विषय वस्तु को समझ नहीं सकेगा, और अगर वो इस विषय वस्तु को समझ नहीं सका है तो उसके लिए जिन संकेतों का हमने निर्माण किया है, विकास किया है, वो हम प्राप्त नहीं कर सकेंगे। आंकलन के संकेतक। सामाजिक विज्ञान जो विषय है उसके पढ़ाते हुए हम विद्यार्थियों से ये अपेक्षा करते हैं कि विद्यार्थी विषय वस्तु के साथ-साथ विभिन्न प्रकार के कौशलों, वैचारिक ज्ञान, भावना और संवेदनशीलता का भी ज्ञान प्राप्त कर सके। यानी कि हमारा मुख्य ध्येय ये है कि जब हम सामाजिक विज्ञान विषय पढ़ा रहे हैं तो सिर्फ केवल विषय वस्तु ही प्राप्त करना हमारा मुख्य ध्येय नहीं है। हमारा ध्येय ये भी है कि हम विद्यार्थी के अंदर सामाजिक विज्ञान संबंधित विभिन्न कौशलों का, उसमें वैचारिक ज्ञान का, उसके अंदर भावनाओं का और संवेदनशीलता का भी विकास कर सकें। क्योंकि एक विद्यार्थी सामाजिक तभी हो पाएगा जब उनमें ये सारे के सारे गुण शामिल हो। तो ये ज़रूरी है कि इन गुणों को हमें विकसित करना चाहिए। सामाजिक विज्ञान विषय में आंकलन के संकेतों की व्यापक सूची है। अगर हम सामाजिक विज्ञान के विषय के अंतर्गत संकेतक देखते हैं तो हमें देखेंगे कि बहुत सारे संकेतक हैं और ये संकेतक जो होते हैं वो शिक्षक को अपने अधिगम कार्य की योजना बनाने के लिए बहुत सहायक होते हैं। क्योंकि जब शिक्षक अपने अधिगम योजना का निर्माण करता है, जब उसे ये मालूम करना है कि वो कक्षा में किन उद्देश्यों को प्राप्त करने जा रहा है, यदि उसे संकेतों के विषय में ज्ञान नहीं होगा तो वो अपनी शिक्षण क्रिया को ठीक प्रकार से संपादित नहीं कर पाएगा और अगर वो ठीक प्रकार से संपादित नहीं कर पाएगा तो वो वह उद्देश्य प्राप्त नहीं कर पाएगा जिसकी आवश्यकता होनी चाहिए। और हर संकेतक के अंदर विभिन्न दक्षताएँ समाहित हैं जिन्हें विद्यार्थियों में विकसित करना है। यानी कि जो संकेतक होते हैं वो शिक्षक के लिए भी उतने ही महत्वपूर्ण हैं जितने कि विद्यार्थियों के लिए। और शिक्षक की ये जिम्मेदारी है कि वो विभिन्न संकेतों से संबंधित दक्षताएँ जो हैं वो अपने विद्यार्थियों में विकसित कर सके, क्योंकि जब वो इन दक्षताओं को विद्यार्थियों में विकसित कर पाएगा तभी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया सफल हो पाएगी। यहाँ पर हमने अधिगम संकेतों का आंकलन योग्यताओं के संदर्भ में दर्शाया है कि भाई किस संकेतक के लिए कौन सी योग्यता होनी चाहिए। जैसे कि अवलोकन और अभिलेखन, ये एक संकेतक है। अब इस संकेतक का निर्माण जो है हमने अपने सामाजिक विज्ञान के विद्यार्थी के लिए किया। अब हम इस संकेतक के माध्यम से अपने विद्यार्थियों में क्या योग्यता लाना चाहते हैं, इसे समझना ज़रूरी है। हम ये चाहते हैं कि जो हमारा विद्यार्थी है वह किसी भी विषय प्रकरण से संबंधित सूचनाओं का संकलन कर सके, उसका प्रतिवेदन कर सके, उसका आख्यान कर सके, उसका चित्रांकन कर सके। वह चित्रों, जहाँ चित्र हैं उन चित्रों को पढ़ सके कि आखिर वास्तविक रूप में ये चित्र क्या कहने चाह रहे हैं। वह चित्र बना सके, वो सारणियों का निर्माण कर सके और मानचित्र को भी रेखांकित कर सके। जो दूसरा संकेतक है वो है परिचर्चा। परिचर्चा के अंदर हमारा मुख्य उद्देश्य ये है कि हम अपने विद्यार्थियों में सुनना, बोलना, अभिव्यक्त करना और दूसरों की बातों को सम्मान देना और उससे ज्ञान प्राप्त करना, ये योग्यताएँ इसमें शामिल हैं। और हम अपने विद्यार्थियों से ये अपेक्षा करते हैं कि ये सारी की सारी योग्यताएँ हमारे विद्यार्थियों में आ सके।
जो तीसरी प्रमुख अब संकेतक है वो है अभिव्यक्ति। इसके अंदर क्या है? चित्रांकन है, हाव भाव है और सृजनात्मक लेख है। यानी कि विद्यार्थी जो है वो क्रिएटिव बन सके, वो क्रिएटिव राइटिंग कर सके, वो ड्राइंग कर सके, उसका बॉडी मूवमेंट कैसा है, ये सारी चीज़ें जो हैं, इन सभी योग्यताओं का जो आंकलन है वो हम अभिव्यक्ति संकेतक के अंतर्गत करते हैं। जो चौथा संकेतक है वो है व्याख्या, जिसके अंदर तर्क वितर्क और तार्किक भावना का विकास करना प्रमुख ध्येय है। हम चाहते हैं कि हमारा जो विद्यार्थी है वह किसी भी प्रकरण को आत्मसात ना करे, पहले वो उसके तर्क वितर्क करके ये समझ ले कि ये जो विषय वस्तु है वो कितनी प्रासंगिक है और कितनी तार्किक है, तभी उसे ग्रहण करे। जैसे कि मैं एक आपको उदाहरण दूं कि सौर मंडल में कितने ग्रह हैं, तो कई किताबें ऐसी हैं जो पुरानी लिखी हुई हैं और उसमें नौ ग्रहों का नाम दिए हैं, लेकिन हमारा जो विद्यार्थी आज का है वो इस बात को समझे कि नहीं, जो हमारा आखिरी जो ग्रह था प्लूटो, अब वो ग्रह नहीं है। तो विद्यार्थी के अंदर तर्क वितर्क, तार्किक सोच जो है वो विकसित करना जो है वो इस संकेतक का प्रमुख उद्देश्य है। जो पांचवा है वो है वर्गीकरण। इसके अंदर विद्यार्थी जो है चीज़ों को वर्गीकृत कर सके, समूहीकरण कर सके, उनका समझ सके कि कौन सी चीज़ सम है, कौन सी विषम है, और अगर कोई दो चीज़ें हैं तो इनमें तुलना कर सके कि कौन सी चीज़ उपयुक्त है और कौन सी चीज़ इतनी उपयोगी नहीं है। उसके बाद विद्यार्थी से हम ये भी आशा करते हैं कि वह भविष्य कथन कर सके, परिकल्पनाओं का निर्माण कर सके और उन परिकल्पनाओं का निष्कर्ष निकाल सके। यानी कि संकेतक विश्लेषण के अंतर्गत हम विद्यार्थी से यह अपेक्षा करते हैं कि वो किसी भी विषय वस्तु के प्रति भविष्य कथन कर सके। अगर कोई समस्या है तो उस समस्या का क्या समाधान होगा उसके लिए परिकल्पनाओं का निर्माण कर सके, और जब वो उन परिकल्पनाओं का निर्माण करता है तो अंततः वो ये निष्कर्ष निकाल सके कि कौन सी परिकल्पना उस समस्या के समाधान के लिए बिल्कुल उपयुक्त है।
फिर एक जो और संकेतक है वो है सहयोग। इसका मुख्य उद्देश्य ये है कि हम अपने विद्यार्थियों के अंदर जिम्मेदारी, नेतृत्व क्षमता, बातों को साझा करने की शक्ति और एक साथ कार्य करने की भावना जागृत करना चाहते हैं। मैंने पहले भी कहा था कि जो आज का शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया है उस पर विशेष जो जोर है वो समूह कार्य पर है, यानी कि जो समूह केंद्रित है उस पर हम विशेष बल दे रहे हैं। तो अगर हम समूह केंद्रित शिक्षण अधिगम पर विशेष बल दे रहे हैं तो यहाँ पर हर एक विद्यार्थी की अपनी अकाउंटेबिलिटी है, अपनी जिम्मेदारी है। हर एक विद्यार्थी के अंदर लीडरशिप क्वालिटी होनी चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि हम इसको विकसित कर सकें। जो ज्ञान हमने प्राप्त किया है उसको हम शेयर कर सकें, उसको हम साझा कर सकें और एक साथ करने की हमें क्षमता भी होनी चाहिए। और यहाँ पर ये जो कार्य है वो सकारात्मक आत्मनिर्भरता से होना चाहिए। अगला जो संकेतक है वो है पूछताछ। पूछताछ हम कोशिश करते हैं और प्रयास भी करते हैं निरंतर कि जो हमारा विद्यार्थी है वो कक्षा के अंदर प्रश्न करे, क्योंकि प्रश्न करने से एक चीज़ ये स्पष्ट होती है कि हमारा विद्यार्थी जो है वो इस विशेष पठ पाठ्य वस्तु के संदर्भ में जिज्ञासु है, वो जानना चाहता है। अगर वो जानना चाहेगा तो उसमें क्या होगा, विभिन्न प्रश्नों का विकास होगा, उसके अंदर समालोचनात्मक चिंतन का विकास होगा, क्योंकि वो समझेगा कि कौन सी चीज़ सही है और कौन सी चीज़ सही नहीं है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि हम विद्यार्थियों में यह योग्यता विकसित करें। और जो अंतिम है वो है न्याय और समानता से संबंधित। हम सभी जो हैं सामाजिक विज्ञान के विद्यार्थी हैं और अगर हम विषय की बात ना करें तो हर कोई सामाजिक है, और अगर हर कोई सामाजिक है, वो इस समाज का भाग है, तो उसके अंदर संवेदनशीलता होना आवश्यक है। और आज मुख्यतः संवेदनशीलता हम उनके प्रति जो मुख्य धारा में नहीं आ पा रहे हैं और हमारे आसपास के पर्यावरण के प्रति होना चाहिए। और यहाँ पर मेरा पर्यावरण से मतलब केवल भौतिक नहीं है, सामाजिक भी है और मनोवैज्ञानिक भी है। तो यानी कि हम इन विभिन्न संकेतों के द्वारा विद्यार्थियों में योग्यताओं का विकास करते हैं और इन्हीं संकेतों के आधार पर हम उनका आंकलन करते हैं। अगर हम एक उदाहरण के रूप में देखें, उदाहरण के तौर पर मैंने यहाँ पर आगरा के ऐतिहासिक स्थल लिए हैं कि शिक्षक जो है वो आगरा का एक क्षेत्रीय भ्रमण कार्यक्रम का आयोजन कराता है, जिसमें वो ताजमहल, फतेहपुर सीकरी, आगरे के किले और अकबर का मकबरा देखने का कार्यक्रम बनाते हैं। तो इसके अंदर अब हम ये चाहते हैं कि हमारे जो विद्यार्थी हैं उनमें कुछ योग्यताएँ विकसित हो सकें जिनका हम आंकलन करना चाहते हैं। तो यहाँ महत्वपूर्ण ये है कि शिक्षक किन संकेतों का आंकलन करना चाहता है। जैसे कि शिक्षक चाहता है कि जो विद्यार्थी है उसके अंदर अवलोकन और अभिलेखन की क्षमता बढ़े। तो इसके लिए ज़रूरी है कि जो हमारा विद्यार्थी है वो ये जाने कि भाई जो ये ताजमहल है या फतेहपुर सीकरी है या जो अकबर का किला है या जो अकबर का मकबरा है, इसका इतिहास क्या है, या आगरा शहर कहाँ है, ये किसने बनवाया है, इसका स्थापत्य कैसा है, क्या ताजमहल पहले ताजमहल ही था कि कुछ और था। इस तरह से विद्यार्थी के अंदर तार्किक भावना जो है वो आनी चाहिए। फिर हमें ये भी देखना है कि भाई हम अपनी बातों को अपने समूह में अभिव्यक्त कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि जो हमने अनुभवजन्य किया है, अनुभवजन्य ज्ञान प्राप्त किया है, उसे साझा करना भी बहुत आवश्यक है, क्योंकि हमारा संकेतक है कि हमें ये मालूम करना है कि जो हमारा विद्यार्थी है वो ज्ञान को साझा कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है। तो ज़रूरी है कि हर एक विद्यार्थी उस अवलोकन के द्वारा जो ज्ञान प्राप्त किया है उसको वो साझा करे। इसके अंदर हम ये भी जानना चाहते हैं कि विद्यार्थी जो है क्या उसको इन ऐतिहासिक स्थलों को देखने के पश्चात उसके अंदर कोई जिज्ञासा जागृत हुई। यदि विद्यार्थी ने इसके संदर्भ में कोई भी प्रश्नों का निर्माण नहीं किया तो हमें ये समझना पड़ेगा कि विद्यार्थी की कोई भी जिज्ञासा जो है वो इस संदर्भित ऐतिहासिक स्थलों के प्रति जागृत नहीं हुई है, यानी कि हम उन संकेतों का मूल्यांकन, आंकलन नहीं कर पाएंगे। तो ज़रूरी है कि जब भी हम संकेतों का निर्माण करें तो उससे पहले हमें ज़रूरी ये है कि हम अपने इस अधिगम प्रक्रिया के द्वारा विद्यार्थियों में उन योग्यताओं का विकास कर सकें जिसके द्वारा हम विद्यार्थियों को, विद्यार्थियों की प्रकृति को विभिन्न प्रकार के संकेतों के द्वारा प्राप्त कर सकें।
अंततः मैं ये कहना चाहूँगा कि जो संकेतक है वो Samajik Vigyan विषय का एक आधारभूत केंद्र है और इसी केंद्र के द्वारा हम विद्यार्थियों की प्रगति का आंकलन करते हैं। लेकिन हमें ये बात समझना बहुत ज़रूरी है कि हमारा विद्यार्थी जो है किसी भी एक कक्षा स्वरूप में वो अलग-अलग है, तो इसलिए हमें संकेतों के निर्माण करते समय वैयक्तिक विभिन्नता को देखना भी ज़रूरी है और ये भी समझना है कि सिर्फ पाठ्यक्रम का ज्ञान होना ही असली ज्ञान नहीं है, वास्तविक ज्ञान नहीं है, क्योंकि शिक्षा का मुख्य उद्देश्य जो है वो सर्वांगीण विकास करना है। इसलिए हम विद्यार्थी के हर एक पक्ष का मूल्यांकन, आंकलन कर सकें, इस तरह से हमें संकेतों का निर्माण करना है और इन्हीं संकेतों के आधार पर हमें विद्यार्थियों के अंदर योग्यताओं को भी विकसित करना है, जिसके द्वारा विद्यार्थियों का एक सर्वांगीण विकास हो सके और वो समाज में अपना योगदान दे सके। इन्हीं शब्दों के साथ मैं आज के इस परिचर्चा को विश्राम देता हूँ। धन्यवाद।